हाय फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसे कंट्रीज़ जिन्होंने क्रिप्टो करेंसी की यूज़ को या तो फिर बैन कर दिया है या तो उसके यूज़ को काफ़ी रिस्ट्रिक्टेड कर दिया है। और इसमें पहला नाम आता है कतर का। कतर ने जनवरी 2020 में ही क्रिप्टो करेंसी की यूज़ को बैन कर दिया था और उनका ट्रेड करना और ट्रांसफ़र करना वहाँ पे मुमकिन नहीं है। उसके बाद नंबर आता है चाइना का। सेंट्रल बैंक ऑफ़ चाइना ने 2021 में क्रिप्टो करेंसी ट्रांजैक्शन को इलीगल कर दिया था और वहाँ पे तुर्की। तुर्की ने अप्रैल 2021 में बिटकॉइन डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पेमेंट करने पे बैन लगा दिया था। उसके बाद नंबर आता है रसिया का। रसिया में क्रिप्टो करेंसी को लीगल स्टेटस तो है, बट वहाँ पे इसको एज ए पेमेंट अलाउड नहीं है। सिविल सर्वेंट्स वहाँ के उसको यूज़ नहीं कर सकते। फिर एक यूरोपियन कंट्री की नाम आती है नॉर्थ मैसिडोनिया, जहाँ पे ट्रेडिंग सस्पेंडेड है और क्रिप्टो करेंसी पे इन्वेस्ट नहीं कर सकते। फिर नंबर आता है बांग्लादेश का, जहाँ पे क्रिप्टो करेंसी रखना पूरी तरीके से इलीगल है और वहाँ पे क्रिप्टो करेंसी की ट्रांजैक्शन को मान्यता नहीं दी गई है। और उसके बाद आता है नंबर इजिप्ट का, जहाँ पे प्रमोशन, इशू या ट्रेड क्रिप्टो करेंसी का पूरी तरह से प्रोहिबिटेड है और और क्रिप्टो करेंसी बैंड है। उसके बाद नंबर आता है मोरक्को का। 2017 में मोरक्को ने क्रिप्टो करेंसी की ट्रेडिंग को बैन कर दिया था। ये एक नॉर्थ अफ्रीका की कंट्री है। और उसके बाद आता है नंबर इराक का, जहाँ पे 2017 में इराकी सेंट्रल बैंक ने कंप्लीटली बैन कर दिया था क्रिप्टो करेंसी की यूज़। तो फ्रेंड्स, आपका क्या कहना है? ऐसे टोटल 40 ऐसे देश हैं जिन्होंने क्रिप्टो करेंसी को या तो बैन कर दिया है या तो उनके यूज़ को रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। पर आपको क्या लगता है कि फ्यूचर में फ्यूचर में क्रिप्टो करेंसी की इंपॉर्टेंस क्या होगी और आगे जाके इनका भविष्य क्या है? तो please comment friends, crypto currency ban होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? Thank you.